हेलो गाइस, अगर रोज़ रोज़ हो गए हैं दाल खाते खाते बोर, तो आज मैं सुबह में बना रही हूँ आलू मटर गोभी की सब्ज़ी, बहुत ही टेस्टी। तो यहाँ पे देखिए तेल गरम हो गया है, तो मैंने पचफोरन, एक लाल मिर्च, एक थोड़ा तेज़पत्ता, हींग डाल करके तड़का लगा दिया। एक प्याज, छोटा प्याज काट के तड़का लगा दी हूँ। तो इधर मैंने चाय पका रही हूँ, अभी सुबह का टाइम है तो चाय भी रखी हूँ। लगभग 6:30 हो चुका है। तो यहाँ पे तड़का भी हो गया है अच्छे से तैयार। तो यहाँ पे मैंने आलू मटर को, गोभी को साथ में डाल दिया है। बहुत ही झटपट से बन जाती है हरे धनिया वाली सब्ज़ी। तो यहाँ पे मैंने हरा मिर्चा, थोड़ा सा लाल मिर्चा, प्याज, अदरक, मिर्चा, लहसुन, तो मैंने सब कुछ ले लिया है। हरा धनिया भी थोड़ा सा ज़्यादा ली हूँ, नीचे लहसुन है, यहाँ पे मैंने लहसुन पहले ही रख दिया था तो ढक गया है। प्याज, यहाँ पे मैंने 2 बड़े टमाटर काट किए हैं धुल करके। देखिए सब्जी सॉफ्ट हो गया है तो इसमें टमाटर ऐड कर देते हैं। इधर चाय भी पक गया है। सुबह के टाइम में बहुत सारा काम रहता है गाइस। तो यहाँ पे देखिए मैंने पेस्ट तैयार करके इसमें सारा पेस्ट डाल दिया है, जो अदरक, मिर्चा, लहसुन, धनिया और हरा धनिया ढेर सारा था। तो यहाँ पे मैंने नमक, हल्दी डाल दिया है। तो ये हरे धनिया वाली सब्ज़ी है तो हल्दी थोड़ा सा डालना ज़रूरी होता है गाइस किसी भी सब्ज़ी में। तो यहाँ पे दूध मेरा बॉयल हो चुका है, सब्ज़ी भी लगभग आधा पक चुका है। तो मुझे बनाना है चावल के साथ खाने के लिए, तो थोड़ा सा मैं इसको मतलब रसा वाला बनाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए दूध भी खौल रहा है और इधर सब्ज़ी भी लगभग मतलब मसाला पक चुका है। ये बच्चों के लिए मैंने सादा सब्ज़ी निकाल लिया है भूज करके, और मैंने चावल इधर बना ली हूँ। तो चावल मैंने देखिए बेगुना में बनाया है, बहुत ही अच्छा बना है, एकदम भरा भरा सा। तो इधर देखिए फाइनली सब्ज़ी पक रही है, मैंने हरा धनिया कट करके डाल दी हूँ। इधर मैं रोटी भी बना रही हूँ। तो गाइस एक साथ में <laughs> इतना सारा काम करने में दिक्कत होता है, प्लस वीडियो शूट करने में भी। तो इधर मैंने देखिए ढेर सारी रोटियाँ बनाई हूँ, अभी बनाना भी है। तो यहाँ पे मेरा सब्जी लगभग पक चुका है। तो ये देखिए गाइस फाइनली सब्जी पक चुका है। मैंने दूसरे बर्तन में इसको निकाल लिया है। यहाँ पे देखिए बहुत अच्छी सब्जी बनी है, एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी, बहुत ही टेस्टी। इसको चावल, गर्मा गर्म चावल और रोटी के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगता है गाइस। तो ये हरे धनिया वाली सब्ज़ी आप लोग भी ट्राई करिएगा, बहुत अच्छा लगता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care. Video को लाइक।